जी Chemical Kinetics मतलब केमिकल रिएक्शंस की जो रेट होता है उसको डिटरमाइन करने का, ठीक है ना। तो मान लीजिए ये हमारे पास एक रिएक्शन है ए से बी, तो ये तीन तरीके की रिएक्शंस हो सकती है। देखिए, एक तो वेरी फास्ट वाली हो सकती है, ठीक है, एक वेरी स्लो हो सकती है रिएक्शंस, ठीक है ना, और कुछ हो सकती है इंटरमीडिएट, ठीक है ना। कुछ ऐसी रिएक्शंस होती है जिनको पूरा होने में कुछ समय लगता है, जैसे फॉर एक घंटा, दो घंटा, एक घंटा, सौ, दस घंटे, तो इनको कहेंगे हम इंटरमीडिएट। कुछ ऐसी होती है जो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, सेकंड के भी बहुत हज़ारवें हिस्से में मतलब जो रिएक्शन आती है वो वेरी फास्ट होती है, और कुछ हज़ारों हज़ार साल तक चलती हैं, वो बहुत स्लो रिएक्शन आती है। तो जो इसमें इंटरमीडिएट रिएक्शंस होंगी केवल उन रिएक्शंस की ही रेट को स्टडी किया जा सकता है, बाकी इन दोनों को नहीं किया जा सकता। तो अब रेट में क्या करते हैं हम, तो उसकी स्टडी को Chemical Kinetics कह रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए हमारे पास, तो उसके लिए क्या निकालना है हमने, रेट निकालना है केमिकल रिएक्शंस के लिए। अब मान लीजिए कोई रिएक्शन हमारे पास पी सी एल फाइव के डिसोसिएशन की, तो इससे हमारे को ये मिलते हुए प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं। अब आप इसमें देखें कि अगर हमने इस रिएक्शन का रेट निकालना है किसी पॉइंट ऑफ टाइम में, तो रेट क्या होता है, रेट की डेफिनेशन हो रही है ये जो, ये जो रिएक्टेंट है ये कितना कम हो जा रहा है, मतलब इसकी पी सी एल फाइव की कंसंट्रेशन कितनी रिड्यूस हो जा रही है समय के साथ साथ, समय के साथ साथ मतलब डेल्टा टी टाइम अगर हमने इसमें मान लिया तो समय के साथ साथ ये कितनी रिड्यूस हो रही हो जा रही है। या इसी बात को बोल सकते हैं कि ये जो पी सी एल थ्री है इसकी समय के साथ साथ कितनी अमाउंट बन जा रही है, मतलब ये कितना बन रहा है, या फिर ये सी एल टू की जो कंसंट्रेशन है ये समय के साथ साथ कितनी बन जा रही है, ये तीनों ही बातों को रेट ऑफ रिएक्शन कह सकते हैं, ठीक है ना। मेरा कहने का मतलब है rate of a reaction is the change in the concentration of reactant with time और the change in the concentration of product with time, ठीक है ना। तो इसको हम कहते हैं रेट ऑफ रिएक्शन। अब इसमें क्या है, ये कम होता जा रहा है समय के साथ, इसलिए यहाँ पे हमेशा माइनस लगाएंगे, और ये बनते जा रहे हैं इसलिए इनको प्लस लगाएंगे। एक बात ये ध्यान रखना, एक बात। दूसरी बात, मान लो अब मेरे पास कोई दूसरी रिएक्शन है two N O plus O two gives N O two, ये मेरे पास एक दूसरी रिएक्शन है, टू एन ओ टू हो गया है ना। तो ये मेरे पास एक केमिकल रिएक्शन है। तो अब इस केमिकल रिएक्शन के लिए रेट जो होगा, यहाँ देखना, रेट जो होगा, एक तो एन ओ की कंसंट्रेशन में जो कमी आ रही है विद टाइम, या फिर ओ टू की कंसंट्रेशन में जो कमी आ रही है विद टाइम, या फिर एन ओ टू की कंसंट्रेशन में जो इंक्रीज हो रहा है विद टाइम, ठीक है ना, विद टाइम डेल्टा टी करेंगे इसको, डेल्टा टी और डेल्टा टी, यही तो हमारा फॉर्मूला हुआ। अब दूसरी बात, ये रिड्यूस हो रहा है तो ये माइनस, ये वाला भी रिड्यूस हो रहा है तो ये भी माइनस, और ये बन रहा है तो ये प्लस। तो ये तो एक तो बात हो गई इसका जनरलाइजेशन। लेकिन ये जो स्टोइचियोमेट्रिक फैक्टर है इनका भी यूज होता है, तो इसको इनको डिवाइड करते हैं, तो वन अपॉन टू, ठीक है ना, ये टू था तो ये डिवाइड में आ जाएगा, ये वाला टू था तो ये भी डिवाइड में आ जाएगा, इसमें कुछ नहीं था तो आप ये देख लीजिए। तो ये हमारा रेट का जो है, रेट निकालने का तरीका हो गया। अब कभी-कभी क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि एनओ का रेट दे रखा है, मतलब डिसअपियरेंस ऑफ एनओ का रेट दे रखा है, आपको अपीयरेंस ऑफ NO2 का रेट निकालना है। तो आपने क्या करना है, इस वाली, इस वाले पोर्शन को इस वाले के इक्वल कर देना, मतलब डेल्टा एनओ को इक्वल कर देना into delta T is equals to, ये माइनस में आएगा बस और ये प्लस में आएगा, delta N O two upon two delta T. तो ये हो जाएगा हमारा क्या, rate of disappearance of N O या फिर rate of appearance of this. तो आप ये देख रहे हो ये दोनों तो आपस में कट चुके होंगे। डेल्टा एन ओ ये रेट दे रखा है हालाँकि, ठीक है ना, हालाँकि ये रेट दे रखा है, तो इस रेट को पूरे के पूरे वैल्यू को लगा देंगे यहाँ पे और इस, इस फॉर्मूले से एन ओ टू की कंसंट्रेशन को निकाल देंगे। ये rate of, rate in terms of appearance of N O two आ जाएगा, ठीक है। मैं कुछ क्वेश्चंस इसके न्यूमेरिकल वाले सेक्शन में करा दूँगा। अब बात आती है इसकी रेट की, क्या यूनिट की। तो रेट की यूनिट क्या होती है, डिसअपियरेंस ऑफ कंसंट्रेशन बोला हमने अपॉन टाइम, भाई टाइम ही तो बोला। तो कंसंट्रेशन का जो की यूनिट जो होती है वो होती है मोल पर लीटर और टाइम की यूनिट होती है सेकंड, तो इसको बोल सकते हैं मोल पर लीटर पर सेकंड, है ना। तो ये हमारी क्या हो गई, किसकी यूनिट हो गई, rate of, rate of reaction की यूनिट होगी। और मान लीजिए अगर हमारे पास गैसियस प्रोडक्ट है, गैसियस प्रोडक्ट है या गैसियस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट सब हैं, तो वहाँ पे फिर कंसंट्रेशन टर्म नहीं आता है। गैसों के लिए क्या आता है, प्रेशर आता है। तो प्रेशर आएगा अपॉन टाइम आएगा, ठीक है ना। तो प्रेशर को लिखते हैं एटमॉस्फेयर एटीएम और टाइम को लिखते हैं सेकंड इनवर्स, सेकंड इनवर्स आ जाएगा। तो ये भी इसकी एक यूनिट है, ये ध्यान रखना है, एटीएम सेकंड इनवर्स, ये भी इसकी एक यूनिट हो गई, इसको ध्यान रखना है। इसके बाद आ जाता है जी फैक्टर अफेक्टिंग क्या, रेट ऑफ रिएक्शन। तो रेट ऑफ रिएक्शन किससे अफेक्ट होते हैं, एक तो होते हैं वो कंसंट्रेशन से, concentration of what, of reactant. जितनी ज़्यादा आप रिएक्टेंट लोगे रेट ऑफ रिएक्शन उतना बढ़ेगा, ये मतलब इसका एक रूल होता है, ठीक है। अब किस प्रपोर्शन में बढ़ेगा वो एक अलग चीज़ है, परंतु वो बढ़ेगा। जब कंसंट्रेशन आपके पास मान लीजिए 100 ग्राम से आपने 50 ग्राम से आपने की वो रिएक्शन और 100 ग्राम से की, तो 100 ग्राम से वाली रिएक्शन जो होगी वो फास्ट होगी, ये पहली बात तो ये है। अब बात यह है कि कंसंट्रेशन पर क्यों डिपेंड करता है, क्योंकि देखिए क्या होता है, मॉलिक्यूल्स आपस में कोलाइड करते हैं, ठीक है ना, रिएक्शन करने के लिए वो कोलाइड करते हैं। अब जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल होंगे उनके कॉलिजन क्या हो जाएँगे, कॉलिजन इंक्रीज हो जाएँगे, ठीक है ना। तो जब कॉलिजन इंक्रीज हो जाएँगे तो उनसे प्रोडक्ट बनने की जो, जो, जो प्रोबेबिलिटी होंगी वो इंक्रीज हो जाएगी, ये बात है। तो इसलिए concentration increases the rate of the reaction increases, ठीक है ना। इसके बाद नेचर ऑफ रिएक्टेंट, अच्छा रिएक्टेंट का नेचर भी इंपॉर्टेंट है। अब हमें पता है ए और बी तो रिएक्शन करते हैं, पर ए और सी रिएक्शन करते ही नहीं, तो नेचर तो ज़रूरी हो गया ना। अगर ये दोनों आपस में रिएक्शन करके सी बनाते हैं तो तब तो ये एक इफेक्टिव रिएक्शन हो गई, पर ए और सी जुड़ते ही नहीं है तो फिर ये तो रिएक्शन कोई हुई नहीं ना। तो इसलिए ए और बी का नेचर ज़रूरी होता है। अब ये ज़रूरी होता है क्यों, क्योंकि कॉलिजन तो ए और सी भी कर सकते हैं, लेकिन ए और बी के जो कॉलिजन होते हैं उनको कहेंगे इफेक्टिव कॉलिजन। इनको क्या बोलेंगे, इफेक्टिव कॉलिजन। ऐसे कॉलिजन जिनसे प्रोडक्ट बनना है, इसके कॉलिजन से प्रोडक्ट बनना ही नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए नेचर ऑफ रिएक्टेंट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगली बात होती है टेम्परेचर। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी रेट रिएक्शन जब भी रिएक्शन का टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो रेट भी इंक्रीज हो जाएगा। टेम्परेचर इंक्रीज करने पर रेट ऑफ रिएक्शन भी इंक्रीज हो जाता है। अब ये बात क्या कहती है, ये जनरली एक रूल बना हुआ है, इसे बोलते हैं टेम्परेचर कॉफिशिएंट, ठीक है ना, टेम्परेचर कॉफिशिएंट। ये कहते हैं जब भी किसी रिएक्शन, मान लो ए से बी अगर कोई रिएक्शन हो रही है, अगर इसको मान लीजिए आपने टी टेम्परेचर में किया और अगर इसी रिएक्शन को ए से बी को T plus ten degree temperature पे किया, तो ये वाली रेट रिएक्शन जो होगी इसका रेट डबल होगा इसके वाले से कंपैरिजन से। मतलब हर 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ा देने पर, 10 डिग्री टेम्परेचर सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ा देने पर जो रेट होता है, मतलब rate at this and rate at this, ये दोगुना हो जाता है, ठीक है ना। और इस दोगुने को ही क्या कहा, टेम्परेचर कॉफिशिएंट वर्ड यूज किया। आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि टेम्परेचर 10 डिग्री बढ़ाने पर क्या होता है रेट, तो वो बोलेगा कि दो गुना होता है, तीन गुना होता है, चार गुना होता है, पर उसका रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाती है, दो गुनी हो जाती है। एक बात तो इसको ध्यान रख लिया हमने जी, ठीक है। अब वो कह सकता है आपको कि मान लीजिए एक रिएक्शन हमने 10 डिग्री सेंटीग्रेड में की और एक हमने 50, वही रिएक्शन हमने 50 डिग्री सेंटीग्रेड में की, तब कितना गुना हुआ होगा रेट। तो अब आपको निकालना है 10 डिग्री से फिर 20 डिग्री हुआ होगा, फिर 30 डिग्री हुआ होगा, फिर 40, फिर 50, तो into two into two into two into two, ये जो आएगा ये 16 या 32 जो भी वैल्यू आएगी, ये आपका रेट इतना फोल्ड इंक्रीज हो जाएगा, इतना गुना हो जाएगा रेट, ठीक है ना, रिएक्शन। अब बात आता है कैटलिस्ट का। कैटलिस्ट मतलब उत्प्रेरक। कैटलिस्ट जो होते हैं वो रिएक्शन के रेट को इंक्रीज कर देते हैं। क्यों? By increasing, by lowering activation energy. क्या? एक्टिवेशन एनर्जी, ठीक है ना, एक्टिवेशन एनर्जी। पूरा कंसेप्ट बाद में बताऊंगा, बस ये समझ लो कि कैटलिस्ट डालने पर रिएक्शन फास्ट हो जाती है। और क्यों होती है? क्योंकि एक्टिवेशन एनर्जी जो रिएक्शन की है वो डिक्रीज हो जाती है, इसलिए रिएक्शन सामान्य रूप से जल्दी जल्दी होने लगती है। सरफेस एरिया, अब यूँ समझ लो कि एक इतना बड़ा मॉलिक्यूल रिएक्शन करने जा रहा है और ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल रिएक्शन करने जा रहे हैं, ये भी इसी से निकले हैं, ठीक है ना। तो इन सब का सरफेस एरिया बढ़ चुका है और सरफेस एरिया जब बढ़ेंगे तो ये बहुत फास्ट रिएक्शन करेंगे, तो सरफेस एरिया बढ़ने पर भी रिएक्शन का रेट बढ़ जाता है। इसके बाद है लाइट। लाइट क्या होती है? कुछ रिएक्शनों के लिए, सबके लिए नहीं, कुछ रिएक्शनों के लिए राइट लाइट जो होती है, लाइट की प्रेजेंस में रिएक्शनों का रेट जो है बहुत बढ़ जाता है। कारण क्या है? क्योंकि टेम्परेचर और लाइट लगभग लगभग एक ही बात हुई, जो गर्म करने पर बात होगी वही लाइट देने पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा, मतलब उनको उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, उनके इफेक्टिव कॉलिजन्स बढ़ जाएंगे और उस कारण प्रोडक्ट जल्दी जल्दी बनेगा। ये वाली बात भी आपके फैक्टर हो गया। अब आ जाते हैं बात रेट लॉ में। अब यहाँ से कुछ टेक्निकल और कुछ मैथमेटिकल कंसेप्ट चलेंगे। तो रेट लॉ क्या कह रहा है? रेट लॉ के हिसाब से बच्चों ये बात है कि रेट लॉ कहता है कि कोई reaction A plus B gives C है, तो इस रिएक्शन का जो रेट होगा वो प्रोपोर्शनल होगा ए और बी की कंसंट्रेशन पे। और मान लो प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाना है तो वहाँ पे हमारे को एक क्या लगाना पड़ेगा, कांस्टेंट। तो जो यहाँ पे कांस्टेंट आया इसका नाम आ गया रेट कांस्टेंट, ये आ गया हमारा रेट कांस्टेंट, ठीक है जी।
ये बात हो गई। अब मान लीजिए दूसरा हमने रिएक्शन ली, two N O plus O two gives two N O two, ठीक है ना, ये हमने रिएक्शन ली। तो इस रिएक्शन में रेट जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, रेट कांस्टेंट एन ओ और ओ टू, ठीक है ना। अब ये हमने रेट, इसका रेट लॉ बना दिया, रेट लॉ बना दिया। अब इस एन ओ की पावर एक्स लिखेंगे और वाई लिखेंगे। एक बात तो आप ये रख दो, इसको कहते हैं रेट लॉ, ठीक है। अब ये एक्स और वाई क्या है, रिएक्शन में तो एक्स और वाई कुछ था ही नहीं, हालाँकि ये दो था, ये दो था, ये एक था, ये तो था, पर इन पर डिपेंड नहीं करता। याद रखना एक्स एंड वाई जो है ये do not depend on, on stoichiometric, stoichiometric factor, इनको बोलते हैं स्टोइचियोमेट्रिक फैक्टर। इसको, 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 इनको स्टोइचियोमेट्रिक फैक्टर बोलते हैं। इस पे डिपेंड नहीं करते ये एक्स और वाई, ठीक है ना, ये कुछ और चीज़ पे डिपेंड करते हैं। लेकिन एक्स प्लस वाई को अगर जोड़ दो तो एक नया, नई चीज़ निकलती है एन, और इसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ठीक है, इसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो होती है वो एक्स प्लस वाई का एडिशन होता है, ठीक है ना। तो रेट ऑफ लॉ से क्या निकलता है हमारा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकलती है। एक बात इसमें ध्यान रख लेना। अब इसके बाद आते हैं के की यूनिट में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। के मैंने क्या बोला, रेट, रेट कांस्टेंट बोला मैंने, रेट कांस्टेंट, और रेट कांस्टेंट की क्या होती है, कुछ यूनिट होती है। अब यहाँ पे देखिए rate is equals to K, A की कंसंट्रेशन और बी की कंसंट्रेशन ऐसी बोला हमने, ठीक है ना। मतलब रेट जो होता है ए और बी के मानों में की वैल्यूज में डिपेंड करेगा, ठीक है ना। अब हो सकता है इसकी पावर वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, मतलब हमने इसलिए एक्स लिखा था ना, तो इस पे, इस पे डिपेंड करेगा। ये बात तो हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली, लेकिन कैसे करेंगे अब वो हम अभी बता देंगे थोड़ी देर में। पर अगर मान लीजिए अगर are is equals to के, अगर ए और बी दोनों में से किसी की भी वैल्यू पे डिपेंड नहीं कर रहा है मान लो, ठीक है ना, इसका मतलब x plus y gives N, और ये भी जीरो, ये भी जीरो है, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई। इसका मतलब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगी हमारी, जीरो हो जाएगी। तो ऐसी कंडीशन में are is equals to के, और ना तो ए पे डिपेंड कर रहा ना बी पे डिपेंड कर रहा है, इसका मतलब इस समय जो के की यूनिट है वही आर की यूनिट है, और जो आर की यूनिट है वही के की यूनिट है। और आर की यूनिट क्या होती है, आर की यूनिट होती है mole litre inverse second inverse, अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था। पर मान लीजिए अगर ये रिएक्शन, अगर ये फर्स्ट ऑर्डर की है, तो फर्स्ट ऑर्डर की है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेट is equals to क्या हो जाएगा, के, और किसी एक की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगा वन टाइम, ठीक है, ये वन टाइम डिपेंड करेगा, ठीक है ना। तो अगर ऑर्डर वन है तो ये वन टाइम करेगा डिपेंड। तो यहाँ से के is equals to क्या हो जाएगा, आर अपॉन इसकी कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ऑफ ए। अब आर की mole litre inverse second inverse होती है, ये तो हमें पता है, और ये कंसंट्रेशन की यूनिट है, तो मोल लीटर इनवर्स कंसंट्रेशन की यूनिट। अब मोल लीटर इनवर्स से मोल लीटर इनवर्स हटा दो अगर आप, तो सेकंड इनवर्स इसकी क्या आ गई, हमारी यूनिट आ गई। मतलब फर्स्ट ऑर्डर के लिए जो यूनिट है वो है सेकंड इनवर्स, जबकि सेकंड ऑर्डर के लिए जो, जो यूनिट है वो है mole litre inverse second inverse, और जीरो ऑर्डर के लिए, सॉरी सेकंड ऑर्डर के लिए अगर हमने निकालनी है तो are is equals to इस बार किसी की कंसंट्रेशन के ट्वाइस पे डिपेंड करेगा, तो ट्वाइस पे डिपेंड करेगा तो के की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर अपॉन ए का स्क्वायर।
अब आर तो है mole litre inverse second inverse और ये है मोल लीटर इनवर्स इसकी स्क्वायर। तो एक वैल्यू से तो एक वैल्यू ये कट रही है, परंतु ये वाली वैल्यू ऊपर जाकर के mole inverse second, mole inverse litre और सेकंड इनवर्स ये बन जा रही है। तो K for second order reaction क्या हो जाएगी हमारी, ये हो जाएगी, ठीक है ना। एक बात तो ये हो गई। अब मान लो वो पूछ लेता है पांचवें पांचवें की, पांचवें की क्या है या सातवें ऑर्डर की रिएक्शन क्या है, तो आपने सीधा याद रखना है के की जो वैल्यू होगी वो कंसंट्रेशन, जो रिएक्टेंट की जो कंसंट्रेशन है उसके एन माइनस वन के प्रोपोर्शनल होगी। ये, ये बात आपको याद रख देना। आपको सीधा क्वेश्चन पूछेगा वो सातवें ऑर्डर की या चौथे ऑर्डर की या तीसरे ऑर्डर की रिएक्शन के लिए आपका जो यू के, के होगा वो, वो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे कैसे डिपेंड करेगा, तो वो एन माइनस वन, एन मतलब order of reaction minus one पे डिपेंड करेगा। तो ये बात आपने यहाँ पे रख दी। इसके बाद के की कुछ सिग्निफिकेंस, मतलब रेट कांस्टेंट के कुछ सिग्निफिकेंस है। तो रेट कांस्टेंट के बारे में तीन बातें आपने ध्यान रखनी है। पहली बात तो के इंक्रीज होगा तो रेट इंक्रीज होगा, मतलब किसी रिएक्शन को जो फास्ट हो रही है उसके लिए के की वैल्यू ज्यादा होगी, अधिक होगी, बढ़िया होगी, ठीक है ना। एक बात तो आपने ये रखनी है। दूसरी बात, के जो होगा ये आर की इनिशियल कंसंट्रेशन पर, इनिशियल कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करेगा, do not depend, do not depend, ठीक है ना। इस बात को आप लिख लेना कि जो कांस्टेंट है रेट कांस्टेंट, ये रेट कांस्टेंट, ये कंसंट्रेशन की इनिशियल वैल्यू पर, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन की इनिशियल वैल्यू पर डिपेंड नहीं करता। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि के किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो के किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे। मतलब अगर एक रिएक्शन ए से बी हो रही है दो कंडीशन में, एक टी वन पे और एक टी टू पे, तो याद रखना कि टी टू पे टेम्परेचर में के, ये के टू होगा और ये के वन होगा, मतलब दोनों में चेंज होगा, ये मतलब इसके रेट कांस्टेंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी।